नमस्कार साथियों, स्वागत है आप लोगों का फिर से। आज बात करेंगे बीटाडीन दवा के बारे में। बहुत पॉपुलर है इंडिया में बीटाडीन दवाई का यूज। अब ये जो बीटाडीन दवा है उसके अंदर क्या साल्ट होता है, कैसे काम करता है, कैसे इसको लगाना है, क्या साइड इफेक्ट आ सकता है, किन किन कंडीशन में लगाना है, ये सब हम लोग जानने वाले हैं। बीटाडीन दवा की बात करें तो ये आपको ऑइंटमेंट के रूप में आएगा, मतलब मलहम लगाने के लिए। सोल्यूशन इसका आता है, इसके अलावा इसका गार्गल आता है कि आप इससे कुल्ला कर सकते हैं, गार्गल कर सकते हैं, और पाउडर भी आता है, पाउडर के रूप में भी आता है। तो इस तरीके से ये अलग अलग रूप में आती है और ये स्किन सरफेस पे, मतलब ऊपर की जो स्किन की हमारी सरफेस है उस पे लगाने के काम में आती है। और ये एक तरीके की एंटीसेप्टिक एंड डिसइंफेक्टेंट है, मतलब स्किन पे अगर आप ये दवा लगाते हैं तो आपका शरीर में जो बैक्टीरिया का, वायरस, फंगस का इन्फेक्शन है वो नहीं होगा, इसलिए इसको हम लोग डिसइंफेक्टेंट या एंटीसेप्टिक बोलते हैं। तो ये किसी को इन्फेक्शन स्किन में हो उसको ट्रीट करने के लिए, ठीक करने के लिए और ना होने पाए इसके लिए भी ये यूज में लिया जाता है। और बीटाडीन बहुत ही पॉपुलर है, ऐसा कोई हॉस्पिटल या ऐसा कोई इमरजेंसी ओ टी, ऐसी कोई जगह नहीं होगी जहाँ पे इसका यूज ना होता हो। अलग अलग स्ट्रेंथ में आता है और इसकी जो मेन दवा है, जो साल्ट है, वो है पोविडीन आयोडीन। मतलब ये जो बीटाडीन है ये दवा का नाम हो गया, इसके अंदर जो साल्ट होता है वो होता है पोविडीन आयोडीन, और उसमें से जो आयोडीन है वो इसका एक्टिव इंग्रेडिएंट्स है जो कि एंटीसेप्टिक एंड डिसइंफेक्टेंट जैसा काम करता है। बेसिकली जो बैक्टीरिया वायरस मारने का काम है वो आयोडीन के कारण होता है। तो ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट दवाई है जो स्किन के सरफेस में इन्फेक्शन ना हो जाए उसके लिए यूज करी जाती है। ध्यान रखना है कि इसको हमें, मतलब कोई इसको पीना नहीं होता है कि लिक्विड है तो उसको पी लें या किसी और रूप में यूज करें। स्ट्रेंथ की बात करें तो जो आपको मलहम मिलेगा वो five percent, ten percent, solution भी आता है इसका फाइव टेन परसेंट का। जो गार्गल होता है जैसे गला खराब हो उस केस में टू परसेंट का, या जो डस्टिंग पाउडर आता है वो फाइव परसेंट, इन सब अलग अलग स्ट्रेंथ में ये रहता है। अब अगर इसके यूज की बात करें तो ये जो सबसे ज़रूरी इसका यूज ये है कि स्किन में किसी भी तरह का इन्फेक्शन ना होने पाए, उसको प्रिवेंट करना या ठीक करना। तो जैसे किसी को कट लग गया है, अब कट आपको चाकू से लग सकता है या किसी नुकीली चीज़ से लग सकता है, या आप गिर गए हैं उससे लग सकता है, या कोई घाव बन जाए, या कोई उस पर एब्रेजन आ जाए, हल्का सा छिल जाए या बर्न हो जाए किसी चीज़ से, आप जल जाएं, या फोड़े फुंसी हो जाए, या ऑपरेशन से पहले प्री ऑपरेटिव बीटाडीन का सोल्यूशन लगाना हो, या ऑपरेशन के बाद ड्रेसिंग करनी हो, या कहीं पे खुला घाव है उसकी ड्रेसिंग करनी है, तो ये बीटाडीन उस कंडीशन में यूज किया जाता है। बेसिकली स्किन के ऊपर यूज किया जाता है कि कहीं घाव, फोड़ा, फुंसी, कट लग गया है, उन सब कंडीशन में जल्दी से घाव ठीक हो जाए और इन्फेक्शन ना होने पाए, उसके लिए यूज किया जाता है। अब ये पोविडीन आयोडीन इसके अंदर जो होता है एक्टिव इंग्रेडिएंट्स होता है, उसमें जो आयोडीन होता है वो एक्टिव मॉलिक्यूल है। पोविडीन सिर्फ एक बाइंडर जैसा काम करता है, आयोडीन के मॉलिक्यूल को बांध के रखता है। आयोडीन करता क्या है, कोई भी माइक्रोब हो, चाहे बैक्टीरिया हो, वायरस हो, फंगस हो, प्रोटोजोआ, उसके अंदर जाता है और उसके जो प्रोटीन्स है, न्यूक्लिक एसिड है, फैटी एसिड है, उसको ऑक्सीडाइज कर देता है, उसको ख़त्म कर देता है। इसलिए हर तरह के बैक्टीरिया वायरस को ये मार देता है। तो चाहे कितना ही रेजिस्टेंट बैक्टीरिया हो, ग्राम पॉजिटिव निगेटिव, सब पे इसलिए ये असरदार है। अगर इस betadine ke nuksan की बात करें तो चूंकि ये ऊपर लगाया जाता है, स्किन सरफेस पे लगाया जाता है, तो अगर आप इसको हफ्ते दस दिन लगाते हैं तो इससे कोई भी खास साइड इफेक्ट नहीं आता, मतलब कोई ऐसा सिग्निफिकेंट साइड इफेक्ट नहीं आता जिसको बहुत गंभीरता से लिया जाए। खुजली हो सकती है कुछ लोगों को, इससे एलर्जी हो सकती है, स्किन ड्राई हो सकती है, स्किन में सूजन हो सकती है, कुछ लोगों की स्किन थोड़ी सी निकल सकती है, ये सब समस्या हो सकती है। चूँकि इसके अंदर आयोडीन होता है बीटाडीन के अंदर, और अगर आप खुले घाव में काफ़ी दिन तक ज़्यादा मात्रा में लगाएं तो ब्लड में थोड़ा जा सकता है। तो ऐसे लोग जिनको किडनी की समस्या और साथ में अगर थायराइड की समस्या हो, जैसे कि थायराइड के कैंसर है, रेडियोथेरेपी वगैरह चल रही हो, तो उन मरीजों में थोड़ा सा सतर्क रहने की ज़रूरत होती है जिनको थायराइड हार्मोन बढ़ा हो, तो थायराइड और किडनी के पेशेंट में थोड़ा सा इसको सावधानी से यूज़ किया जाता है। वैसे दो चार दिन के लिए आप लगा सकते हैं। कट पे या घाव पे कैसे लगाना है, तो ऑइंटमेंट जो है ये मलहम है, इसको दिन में दो बार, पाउडर है दिन में दो बार आप लगा सकते हैं। ड्रेसिंग वगैरह दिन में एक बार ही करी जाती है। इससे कीमत की बात करें तो ये बीटाडीन सस्ती दवाइयों में से है। ऑइंटमेंट के रूप में अलग कीमत है, पाँच परसेंट वाला ऑइंटमेंट जैसे है वो पच्चीस ग्राम का अस्सी रुपये का मिल जाता है। या आप सोल्यूशन के रूप में लेते हैं, लिक्विड के रूप में लेते हैं बीटाडीन टेन परसेंट, तो वो कोई एक सौ पंद्रह रुपये के आसपास पड़ता है। कहने का मतलब है कि ये सस्ता है। तो ये बीटाडीन के बारे में जानकारी हो गई। एक बहुत ही अच्छा एंटीसेप्टिक डिसइंफेक्टेंट है जो कि स्किन के सरफेस पे अगर कोई घाव, फोड़ा, फुंसी, कट इंजरी या जल जाता है तो इसके लिए बड़ा ही अच्छा और बहुत ही इफेक्टिव दवा है। Thank you.